बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप सभी का वेलकम हो गया हमारे पार्ट फाइव में। और आज के इस लेक्चर में हम लोग बेसिकली सीखने वाले हैं product reviews कैसे इंपोर्ट करने हैं, डालने कैसे हैं, क्योंकि रिव्यूज जो है ना इंटरनेशनल मार्केट में बहुत इंपॉर्टेंट चीज है अगर आपने ऑर्डर्स लेकर आने हैं, और इसको हम लोग स्किप नहीं कर सकते। सेकंड नंबर पे Collections का टच दूंगा, और उसके अलावा आप लोगों ने Legal Pages कैसे बनाने हैं, क्योंकि मार्केटिंग में वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप आगे चलकर मार्केटिंग करोगे तो उसके लिए ये कंपलसरी है। तो ये कैसे क्रिएट करने, कैसे बनाने हैं, हम लोग डिटेल में सीखेंगे। और बाय द वे आप लोगों का यार जो रिस्पॉन्स रहा है ना हमारे इंटरनेशनल कोर्स पे, अगर आप लोगों को नहीं पता, पहली बार टपक पड़े इस चैनल पर, ये चेहरा अगर पहली बार देख रहे हो तो लाजमी से सब्सक्राइब कर लो, साथ नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना ताकि आपको हमारे इंटरनेशनल कोर्स की वीडियो स्टेप बाय स्टेप मिलती रहे। इधर मैं प्लेलिस्ट अटैच कर रहा हूँ, आप लोग सिंपल से मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाओगे ना, आपको एक पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी Shopify international course 2024 के नाम से। आप लोग उस प्लेलिस्ट में देखो, स्टेप बाय स्टेप आपको वीडियोस मिलेंगी। आप लोग अगर सीखना चाह रहे हो इंटरनेशनल मार्केट में कैसे आप लोगों ने करना है काम, तो आप लोग इस प्लेलिस्ट को देखकर सीख सकते हो बिल्कुल फ्री में, कोई पैसा देने की किसी को जरूरत नहीं है। ये देखो पेड कोर्स है जो मैं आप लोगों को फ्री में प्रोवाइड कर रहा हूँ। और टाइम वेस्ट नहीं करते, फिर हम लोग चलते हैं डायरेक्टली अपनी लैपटॉप स्क्रीन पर और उधर हम लोग स्टेप बाय स्टेप सीखते हैं। सो गाइस, आप लोग जैसे कि देख सकते हो मैंने अपनी Shopify का डैशबोर्ड ओपन कर लिया है। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं product reviews को, कि product reviews हम लोगों ने कैसे ऐड करने हैं अपने Shopify store के अंदर। अच्छा, product reviews ऐड करने के लिए सबसे पहले तो हमारे पास कोई प्रोडक्ट होनी चाहिए। इधर मैं अपने प्रोडक्ट्स वाले सेक्शन में आता हूँ और इधर देखो मेरे पास कोई भी प्रोडक्ट पड़ी नहीं हुई, तो मैं जल्दी से एक प्रोडक्ट इधर लिस्ट कर लेता हूँ और उसके बाद मिलते हैं फिर। सो गाइस, अगर आप लोग इधर देखो, मैंने जो एक डेमो के लिए प्रोडक्ट जो है वो इधर लिस्ट कर लिया। ऊपर से इसको मैं अब क्लोज कर देता हूँ प्रीव्यू को। अब इस प्रोडक्ट में आप लोगों ने रिव्यूज़ कैसे डालने हैं, आप लोगों की कोई भी प्रोडक्ट है आप उसके नीचे रिव्यूज़ का सेक्शन जो है वो शो करवा सकते हो। लेट से इधर से मैं अपना ऑनलाइन स्टोर जो है इसको मैं प्रीव्यू करके आपको दिखाता हूँ कि अभी ये किस तरीके से शो हो रहा है। अभी तो हम लोगों ने इसको कस्टमाइज भी नहीं किया, बट मैंने ये स्टोर डिजाइनिंग में सारी चीज़ें आपको सिखा चुका हूँ। इधर मैं इसको ओपन करता हूँ इस प्रोडक्ट को, और मैं चाह रहा हूँ कि मेरी इस प्रोडक्ट के नीचे ना एक रिव्यूज़ का सेक्शन नज़र आए। आपकी अगर 10 प्रोडक्ट्स हैं, 20 हैं, 50 है, 100 हैं, जितने भी प्रोडक्ट्स हैं ना उनके नीचे इधर एक ना रिव्यू का सेक्शन शो होने वाला है। वो ऐड कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। पहले नंबर पे इधर आओ, इधर ये एप्लीकेशन लिखा हुआ है ना लेफ्ट साइड पे, इस एप्लीकेशन पे क्लिक करोगे ऊपर सर्च बार खुल जाएगा। उसके अलावा भी आप लोग इधर ऑल रिकमेंडेड ऐप्स के ऊपर क्लिक करके नीचे Shopify ऐप स्टोर का ऑप्शन मिलेगा, ये लिखा हुआ है ना Shopify ऐप स्टोर, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो Shopify का जो ऐप स्टोर है ना, जैसे हमारे मोबाइल में प्ले स्टोर होता है वैसे इसका भी एक ऐप स्टोर है, ये खुल जाएगा। इधर आपको बहुत बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन मिल जाएंगी। आपने सिंपल ऊपर सर्च बार पे सर्च करना है और आपको इधर सारी की सारी एप्लीकेशन शो हो जाएंगी। अच्छा, पर्सनली प्रोडक्ट्स के रिव्यूज़ ऐड करने के लिए मैं दो ही एप्लीकेशन रिकमेंड करता हूँ। पहले नंबर पे तो ये होम पेज पे आपको एक नज़र आ रही है जज मी product review के नाम से, ये वाली है, इसको भी मैं इसको न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ। उसके अलावा आप लोग ऊपर सर्च बार पे आपने सर्च करना है ट्रस्टू। ये ट्रस्टू आप लोग ऐसे ही जब ये स्पेलिंग लिखोगे ना गौर से देख लो, ये नीचे आपको रेड कलर का ये आइकन भी शो हो रहा है, trustoo dot I O product review app, इसके ऊपर आपने क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है।
अच्छा, पहली प्रोडक्ट ये ट्रस्टू होगी, इसके जरिए भी आप Product Reviews ऐड कर सकते हो। इसमें आपको फ्री प्लान इसका देखने को मिल जाता है। नीचे अगर मैं आपको स्क्रॉल करके भी दिखाऊं, ये चेक करो फ्री प्लान है। इसमें आप 50 ऑर्डर्स रिव्यूज़ रिक्वेस्ट ऐड कर सकते हो और आप इंपोर्ट 20 रिव्यूज़ प्रोडक्ट ऐड कर सकते हो। उसके बाद 20 रिव्यूज़ पर इंपोर्ट है और ये सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे फ्री वाले प्लान में, आप इसको यूज़ कर सकते हो ईजिली। उसके बाद जजमी है, पर्सनली मैं ये भी रिकमेंड करता हूँ कि आप इसका भी फ्री प्लान अवेलेबल है, इसको भी यूज़ कर सकते हो, बिकॉज के इसकी आप रेटिंग चेक करो, 5 इसकी रेटिंग है, रिव्यूज़ चेक करो 28,000 प्लस इसके रिव्यूज़ हैं। और इसकी भी अगर मैं ट्रस्टू की भी बात करूँ, इसके अभी 4000 मतलब कि 4500 4600 रिव्यूज़ हैं, उसकी रेटिंग भी 5 मतलब कि स्टार है। तो आप इन दोनों को यूज़ कर सकते हो, ट्रस्टेड है। और उसके अलावा इंस्टॉल करने का तरीका ना बहुत सिंपल सा है। आपने सिंपल से क्या करना है, इधर ये इंस्टॉल पे क्लिक करना है। अभी मैं आपको इंस्टॉल करके भी दिखा देता हूँ। सिंपल से जो भी आप लोगों ने एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है ना, इंस्टॉल करने के बाद अपने Shopify store के थीम वाले सेक्शन में जाके उसको आप लोगों ने ऑन लाजमी कर लेना है। वो मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है। सिंपल से तो इंस्टॉल पे क्लिक करो, दोनों का अब तरीका सेम है। आप लोगों ने अब ये नहीं कहना कि मुझे ये आपने करके दिखा दी जजमी और ट्रस्टू भी करके दिखाओ, तो उसकी ज़रूरत नहीं है, दोनों का तरीका सेम है। ओके, तो इधर से ये कह रहा है सिलेक्ट लैंग्वेज, आपने इधर से लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, मतलब कि इंग्लिश ही मैं इसको रहने दूंगा और इसको बाय डिफॉल्ट पर रहने दूंगा। देखो सिंपल सी चीज़ें हैं, नेक्स्ट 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 करते जाना है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है और ये इंस्टॉल हो जाएगा। इसको मैं स्टार्ट सेटअप पे इधर क्लिक करता हूँ और ये चेक करो, ये हमें क्या कह रहा है, इनेबल करो ऐप एम्बेड को। तो सिंपल आपने इधर एम्बेड ऐप के ऊपर क्लिक करना है, इनेबल के ऊपर, और ये आपको रीडायरेक्ट कर देगा न्यू टैब के अंदर। अब इधर ये मुझे ले आया है कस्टमाइजेशन वाले सेक्शन में। इधर आप देखो ये जजमी साइड पे लेफ्ट साइड पे शो हो रहा है, ये ऑन है। अगर ये ऑफ होगा तो आप लोगों ने ऑन कर लेना है और इसको आप लोगों ने ऊपर से ये सेव का बटन है, इसके ऊपर क्लिक करके सेव कर लेना है। अब इस टैब को मैं इधर से बंद करता हूँ, दोबारा आ जाएंगे इधर। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करना है। नेक्स्ट स्टेप में फिर आपको ये इनेबल करने को कहेगा, ये चेक करो कह रहा है इंस्टॉल द रिव्यू विजिट, तो हम लोग इसे इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे और इसको भी आप लोगों ने ये दोबारा से हमें रीडायरेक्ट कर देगा हमारे कस्टमाइजेशन में, जैसे पहले लेके गया था। ओके, तो ये हमारा रिव्यू विजिट जो है वो ऐड हो गई है खुद ब खुद ही। मैंने गोट इट पे क्लिक किया और इसको मैं जैसे सेव पे क्लिक करूंगा और ये भी सेव हो जाएगी। आप, आप ये चेक करो, ये प्रीव्यू भी दिखाना शुरू हो गया है आहिस्ता आहिस्ता। इस तरीके से आपको ये चीज़ें शो होंगी। अच्छा, इसको भी मैं अब टैब को ऊपर से कैंसिल करता हूँ। नेक्स्ट स्टेप पे मैं क्लिक करता हूँ। अब हमारा लास्ट स्टेप है, ऊपर आप देखो 3 टोटल स्टेप्स हैं। इसको भी मैं इंस्टॉल स्टार रेटिंग पे क्लिक करूंगा। अब हम अपनी स्टार रेटिंग्स भी ऐड कर सकते हैं, इसको भी इंस्टॉल करना पड़ेगा आपको। सिंपल से दोबारा ले आया हमें फिर कस्टमाइजेशन पे। अब ये चेक करो स्टार रेटिंग भी इधर ऐड हो गई है और इसको भी आप लोगों ने सेव पे क्लिक करके सेव कर लेना है। ये भी सेटिंग सेव हो गई है। इसको मैं ऊपर से टैब को क्लोज करता हूँ और दोबारा से आप लोगों ने फिनिश पे क्लिक करना है और दैट्स इट, हमारी ये जजमी एप्लीकेशन जो है वो इंस्टॉल हो गई है। ये जजमी का ना थोड़ा सा लंबा चौड़ा काम है, आपको ये बार बार जो है ना सेव करना पड़ रहा है, लेकिन ट्रस्टू पे ये सीन नहीं होगा। आप सिंपल से इंस्टॉल पे क्लिक करोगे वो इंस्टॉल हो जाएगी। अच्छा, ये हमारी इंस्टॉल हो गई है जजमी जो है। इधर ये चेक करो, ये इसका सारा का सारा डैशबोर्ड आ गया है। अब इधर लेफ्ट साइड पे देखो आपको सारी चीज़ें शो होंगी, आप अपने रिव्यूज़ को मैनेज भी कर सकते हो। लेफ्ट से इधर मैं क्लिक करता हूँ, हमारे जितने भी रिव्यूज़ आएंगे ना, मतलब कि कस्टमर हमारे रिव्यू देंगे, वो इधर सारे के सारे शो होंगे। ये Product Review लिखा हुआ ना, इसको मैं ड्रॉप डाउन करता हूँ, ये Product Review है।
अच्छा, मैं ना आपको कोई एक प्रोडक्ट का रिव्यू ऐड करके उसको फिर समझाता हूँ, आपको अच्छे से फिर समझ भी लग जाएगी। हम आते हैं दोबारा अपने Shopify store के ऊपर और ये हमने प्रोडक्ट ऐड की थी, इसको मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ ताकि हमारा नीचे रिव्यूज़ वाला सेक्शन जो है वो शो हो जाए। इसको मैं स्क्रॉल करता हूँ और ये चेक करो कस्टमर रिव्यूज़। इसी तरीके से आपके कस्टमर को भी शो होगा। वो क्या करेगा, राइट ए रिव्यू पे क्लिक करेगा, उसके बाद रेटिंग देगा, 5 स्टार है, उसके बाद नाम मतलब कि कुछ भी देना चाह रहा है, जैसे कि मैं कर दूंगा उसामा इम्तियाज़। उसके बाद रिव्यू लिखेंगे, रिव्यू मैं कर देता हूँ वेरी गुड प्रोडक्ट को मैं कर दूंगा 100% रिकमेंडेड। इसको मैं इधर से ओके करता हूँ। उसके बाद आप पिक्चर्स वगैरह भी इधर से अपलोड कर सकते हो, बट अभी के लिए ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपने नाम लिखना है, कोई भी आप लोग इधर नाम दे दो, मैं दोबारा से अपना ही नाम इंटर कर देता हूँ, उसामा इम्तियाज़। ईमेल आप लोगों ने कोई भी दे देनी है। अब आप लोग इधर अपना फेक रिव्यूज़ भी ऐड कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि इधर कस्टमर ही आके रिव्यूज़ डालेगा। आप लोगों ने फेक रिव्यूज़ भी ऐड करने हैं ताकि आपके कस्टमर पर एक अच्छा इंप्रेशन पड़े। वो क्यों करने हैं मैं आपको बताता हूँ, सारी चीज़ें एक्सप्लेन मैं करता हूँ। पहले तो इधर आप कोई भी एक फेक ईमेल डाल लो, फ़र्क नहीं पड़ता कि वो ईमेल एग्जिस्ट करती भी है कि नहीं। मैं इधर करूँगा Usama Imtiaz at the rate Gmail dot com. उसके बाद आप लोगों ने सबमिट रिव्यू के ऊपर जब क्लिक करोगे तो ये हमारा रिव्यू जो है वो सबमिट हो गया है। अब क्या करता हूँ मैं इसको एक बार पेज को रिफ्रेश करता हूँ और देखते हैं कि ये हमारा रिव्यू शो होता है नीचे या नहीं होता। अब इसको मैं स्क्रॉल करके आता हूँ और ये चेक करो। अच्छा, ये समझ लगी आप लोगों ने ये किस तरीके से रिव्यूज़ ऐड करने हैं। उसके बाद मैं दोबारा आता हूँ वापस, इसको मैं एक बार पेज को कर लेता हूँ रिफ्रेश ताकि हमारा ये जो रिव्यू हम लोगों ने अभी ऐड किए ना वो इधर शो करवाए। आप इसको अपने हिसाब से मैनेज भी कर सकते हो। लेट से कि आपके कस्टमर ने या किसी बंदे ने फेक रिव्यूज़ डाल दिया, मतलब कि कोई बैड रिव्यू डाल दिया, तो आप उसको एडिट भी कर सकते हो। अब ये चेक करो, ये हमारा रिव्यू है, आपको इधर ये शो हो रहा है। आप लोग इधर 3 डॉट पे क्लिक करोगे, इसको आप लोग एडिट रिव्यू पे क्लिक करोगे और आप इधर से सारी चीज़ें बदल सकते हो, नाम भी बदल सकते हो उसका, आप लोग रिव्यू भी बदल सकते हो, सारी चीज़ें आप अपने हिसाब से इधर से चेंज कर सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि बंदे ने ना कोई चवल मार दिया या मतलब कि सही से रिव्यू नहीं दिया हुआ, तो आप इसे चेंजिंग कर सकते हो। अच्छा, अब बात करते हैं रिव्यूज़ हमारे इंपॉर्टेंट क्यों है। मैं आपको ये क्यों बार बार कह रहा हूँ कि आप इसको ऐड करो इंटरनेशनल मार्केट के हिसाब से। आपको इधर मैं दिखाता हूँ, पाकिस्तान में हमारी एक बहुत फेमस वेबसाइट है, दराज की वेबसाइट है। अब आप लोगों ने अपने आप से एक क्वेश्चन पूछना है कि आप अगर दराज पे जाओगे, आप कोई भी अगर प्रोडक्ट सर्च करते हो तो देन आप कौन से सप्लायर से माल खरीदोगे। अब एग्जाम्पल के लिए मैं इधर कोई भी एक कीवर्ड डालता हूँ, मैं लिखता हूँ स्मार्ट वॉच। अब मैंने स्मार्ट वॉच इधर एंटर किया है और मेरे पास इधर काफ़ी ज़्यादा रिजल्ट्स नीचे शो हो गए हैं। अब पर्सनली मैं तो उसी बंदे से मतलब कि स्मार्ट वॉच बाय करूंगा इधर से जिसकी रेटिंग सबसे ज़्यादा अच्छी है। अब लेट से इधर मैं बात करूं, इसकी रेटिंग 4.8 है, इसकी 4.7 है, 4.8 है और उसके अलावा मतलब कि सभी की रेटिंग सही है। इसकी 4 है आउट ऑफ 5 और इसकी 4.3 है आउट ऑफ 5। आप सबसे पहले तो रेटिंग देखोगे, उसके बाद आप लोग उस प्रोडक्ट को करोगे ओपन। एग्जाम्पल के लिए मैं मुझे ये प्रोडक्ट जो है ना ये पंद्रह सौ निन्यानवे रुपये की पड़ी है, इसकी रेटिंग भी 4.7 अच्छी है, इसको मैं एक बार ओपन करता हूँ। अब आप क्या करोगे, आप इसके रिव्यूज़ चेक करोगे, सबसे पहले कमेंट्स वगैरह चेक करोगे कि भाई इस मतलब कि सप्लायर के रिव्यूज़ कैसे हैं।
आप लोग इधर नीचे स्क्रॉल करोगे, ये हमारी रेटिंग आ गई। उसके बाद नीचे रिव्यूज़ आप इधर रीड करना शुरू कर दोगे। ये देखो इसका लिखा हुआ माशाल्लाह बहुत अच्छा वॉच है, मतलब कि आपको इससे ट्रस्ट बिल्ड हो जाएगा कि यार ये सप्लायर जो चीज़ बेच रहा है वो एक ट्रस्टेड चीज़ है और इसके रिव्यूज़ अच्छे हैं। बाज़ औक़ात जैसे मैंने आपको बताया हमने भी फेक रिव्यूज़ डाले होते हैं, तो कुछ सप्लायर्स ने फेक रिव्यूज़ भी डाले होते हैं, बट आपको देखकर आइडिया हो जाएगा कि भाई वो फेक हैं या मतलब कि रियल हैं। आपको इस तरह से आइडिया हो जाएगा कम अज़ कम। तो हम लोग मोस्टली उस बंदे से चीज़ें परचेज़ करते हैं जिसकी रेटिंग अच्छी है, रिव्यूज़ अच्छे हैं, कमेंट्स अच्छे हैं, हर चीज़ अच्छी है, हम उसी को ही रिकमेंड करते हैं कि भाई हम उससे बाय करें। अच्छा, सेम स्ट्रेटजी इंटरनेशनल मार्केट में भी लगती है। आप लोगों ने रिव्यूज़ अच्छे से ऐड करने हैं बेहतरीन करके। अब रिव्यूज़ की आपको मतलब कि ये आपके माइंड में चीज़ आएगी कि भाई मैं रिव्यूज़ लूँगा कहाँ से, मेरी प्रोडक्ट के रिव्यू मुझे मिलेंगे कहाँ से। तो सिंपल से आपने अमेज़न पे चला जाना है, अली एक्सप्रेस पे चला जाना है। उसके अलावा काफ़ी ज़्यादा प्लेटफॉर्म्स हैं, आप उन पे जाकर आपको प्रोडक्ट्स मिल जाती हैं, रिव्यूज़ भी मिल जाते हैं। सिंपल से वन क्लिक पे आप इंपोर्ट वगैरह कर सकते हो। जैसा कि इन दोनों एप्लीकेशंस की मैं बात करूँ, ये ट्रस्टू है, ये जजमी है, हम लोगों ने अभी इंस्टॉल की, इसमें भी आपको इंपोर्ट का ये चेक करो ऑप्शन मिल रहा है। आप लोग सिंपल से इधर इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट पे क्लिक करोगे और इधर से आप लोग अपने प्रोडक्ट्स को इंपोर्ट कर सकते हो। अब लेट से आपने इधर से जो है वो इंपोर्ट करने हैं अली एक्सप्रेस से, तो आप लोग अली एक्सप्रेस की इंस्टॉल ऐप करके उसको इसके ज़रिए आप लोग इंपोर्ट कर सकते हो अपने रिव्यूज़ वगैरह। तो होप करता हूँ कि आपको रिव्यूज़ का जो मामला है वो सारा का सारा अच्छे से समझ लग गया होगा। अब हम आते हैं अपनी दूसरी चीज़ की तरफ, Collections की तरफ, के हम लोगों ने Collections कैसे बनानी है। अब Collections के लिए इधर से मैं आता हूँ अपने Shopify स्टोर पे दोबारा। आपने इधर प्रोडक्ट्स के ऊपर क्लिक करना है। अब प्रोडक्ट्स के ऊपर जब आओगे ना, इधर आपको एक ऑप्शन मिलेगा नीचे Collections का। अब ये Collections है क्या, इनका काम क्या है, वो भी मैं आपको बताऊंगा डिटेल में। अब पहले क्रिएट करना सीख लो अच्छे से कि क्रिएट कैसे करनी है। इधर आप ऊपर देखो क्रिएट कलेक्शन का बटन मिल रहा है, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये पेज खुल जाएगा। आपने पहले नंबर पे अपनी कलेक्शन का कोई भी नाम देना है। कैटेगरी भी हम लोग इसको कह सकते हैं, अब आपकी मर्जी, आप इसको कलेक्शन कह लो, कैटेगरी कह लो। असल में हम उसमें काफ़ी ज़्यादा अपनी प्रोडक्ट्स ऐड करते हैं। लेट से आपने कैटेगरी बना ली, एक कलेक्शन बना ली स्किन केयर की, तो आप क्या करोगे उसमें सारी की सारी जितने भी प्रोडक्ट्स होंगे वो स्किन केयर की ऐड करोगे। अगर आप लोग होम डिकोर की बनाओगे कलेक्शन तो उसमें आप सारी की सारी प्रोडक्ट्स अपनी होम डिकोर की ऐड कर दोगे। अब इधर मैं एक कलेक्शन क्रिएट करता हूँ, उसमें मैं लिख देता हूँ किचन एसेसरीज। मैंने किचन एसेसरीज के नाम से एक कलेक्शन क्रिएट करना चाह रहा हूँ। उसके बाद डिस्क्रिप्शन आपने लिखना है, लिख लो, अदरवाइज इसकी ज़रूरत नहीं है। कलेक्शन टाइप है, आप लोगों ने इसको मैनुअल पे ही रखना है। उसके बाद आप लोग अपनी इमेज भी लगा सकते हो अपनी कलेक्शन के ऊपर। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा Shopify स्टोर्स कुछ हैं, उनकी कलेक्शन उन्होंने बना के रखी होती है और उनके ऊपर एक पिक्चर शो हो रही होती है। तो वो पिक्चर लगाते कैसे, इधर से आप लोग लगा सकते हो। ऐड इमेज पे क्लिक करोगे और इधर से आप लोग पिक्चर कोई भी लगा लोगे। अब इसको मैं इधर से सेव करता हूँ और आपकी जो कलेक्शन है वो सिंपली से जो है वो क्रिएट हो गई है। आप लोग इधर देखो ये क्रिएट हो गई है, इसको मैं बैक करता हूँ, ये हमारी इधर आ गई किचन एसेसरीज की। अब इसमें देखो आप लोग सामने जीरो प्रोडक्ट्स है, इसमें कोई भी प्रोडक्ट नहीं है। पहले नंबर पे तो ये कलेक्शन बन गई है। इसको आप लोगों ने अपने होम पेज पे कैसे दिखाना है, जैसे ये होम लिखा है, कैटलॉग लिखा है, कॉन्टेक्ट लिखा हुआ है, मैं चाह रहा हूँ इधर मेरी कलेक्शन शो हो। उसको शो करवाने के लिए आप लोगों ने सिंपल से आना है, अपने ऑनलाइन स्टोर के ऊपर इधर क्लिक करना है। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा नेविगेशन का, आप लोगों ने इस नेविगेशन के ऊपर क्लिक कर देना है।
अब नेविगेशन में आओगे, इधर आपको दो मेन्यूज मिलेंगे, फुटर मेन्यू, मेन मेन्यू। हम जाएंगे मेन मेन्यू के ऊपर। मैं मेन मेन्यू पे क्लिक करता हूँ। अब इधर देखो हमारा होम है, कैटलॉग है, कॉन्टैक्ट है। इधर भी आप लोग देखो होम है, कैटलॉग है, कॉन्टैक्ट है। अब एग्जाम्पल के लिए अगर आप कैटलॉग और कॉन्टैक्ट उड़ाना चाह रहे हो, आप चाह रहे हो कि ये दोनों चीजें ना शो हो, सिर्फ होम शो हो, तो आप लोग इधर से आओगे, कैटलॉग पे डिलीट पे क्लिक करोगे, इसको रिमूव करोगे, ये रिमूव हो जाएगा। इसको भी मैं डिलीट करता हूँ, रिमूव करता हूँ, ये भी रिमूव हो गया। अब ऐड कैसे करना है, ऐड करने के लिए ऐड मेन मेन्यू पे क्लिक करोगे और इधर से आप लोग पहले कुछ भी नाम रखना चाहो रख सकते हो, अदरवाइज नीचे आप लोग देखो इधर लिखा हुआ है सर्च और पेस्ट ए लिंक। आप इस पे जैसे क्लिक करोगे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा Collections का, आपने Collections पे क्लिक करना है और आपने अपनी कलेक्शन सेलेक्ट कर लेनी है जो भी आप लोग ऐड करना चाह रहे हो। अब मैंने अभी एक कलेक्शन बनाई थी किचन एसेसरीज के नाम की, मैं इसको क्लिक करूंगा और ये हमारी खुद ब खुद ही ऐड होगी, ऊपर नाम भी खुद ब खुद ही आ गया है। इसको आप सिंपल से ऐड पे क्लिक करोगे और ये चेक करो इधर हमारी किचन एसेसरीज की ऐड हो गई है। सिंपल से ऊपर सेव का बटन है, इस पर आप क्लिक करो और हमारी ये इधर ऐड हो जाएगी। अब मैं आपको दिखाता हूँ ये हमारे Shopify store पे ऊपर नजर आती भी है कि नहीं आती। आप लोगों ने पेज को रिफ्रेश कर लेना है और आप लोग देखोगे इधर ये चेक करो किचन एसेसरीज शो होना स्टार्ट हो गई है। अच्छा, अब ये तो ऊपर दिखाने का मकसद जो है वो तो आपको क्लियर हो गया कि आपने ऊपर दिखानी कैसे है। उसके बाद दूसरी चीज़ आती है कि अगर कोई बंदा इसके ऊपर क्लिक करे तो अंदर मेरी प्रोडक्ट शो हो किचन एसेसरीज की। अभी देखो इधर कोई भी शो नहीं करवा रहा, वो कह रहा है नो प्रोडक्ट फाउंड। क्यों? क्योंकि हमने अंदर कोई प्रोडक्ट डाली नहीं है। अब प्रोडक्ट डालनी कैसे है वो आपको मैं सिखाता हूँ। आप सिंपल से दोबारा आ जाओ अपनी Collections में, प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करोगे, नीचे आपको Collections मिलेगी, इसके ऊपर क्लिक करना है। अपनी इस कलेक्शन को आप लोगों ने ओपन कर लेना है इधर से। इसको मैं ओपन करूंगा। अब नीचे आप लोग इधर देखो ये प्रोडक्ट्स लिखा हुआ है, आपने इधर ब्राउज पे क्लिक करना है। आपके Shopify store पे जितनी भी प्रोडक्ट्स आपने लिस्ट की होंगी वो सारी की सारी इधर शो हो जाएंगी। अभी मैंने एक ही प्रोडक्ट ये बैग वाली डेमो के तौर पर ऐड की थी, इसी वजह से मुझे वही दिखा रहा है। आप इधर से सिलेक्ट करोगे, उसके बाद ऐड के ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपकी ये प्रोडक्ट जो है वो इस कलेक्शन में ऐड हो गई है। अब मैं क्या करूंगा, इसको ये हमारी सेव खुद ब खुद ही हो गई है, हमें कहीं भी सेव करने की जरूरत नहीं है। अब आप आओगे दोबारा से अपने Shopify store के ऊपर। अब इसको मैं पेज को करता हूँ रिफ्रेश और मैं देखता हूँ कि इधर मेरी प्रोडक्ट आती है कि नहीं। अच्छा, इधर आप लोग अगर देखो तो हमारी प्रोडक्ट जो है वो शो हो रही है। अगर आप लोग दोबारा से अगर मैं होम पे क्लिक करता हूँ, ये हमारा होम पेज है। अगर कोई किचन एसेसरी पे क्लिक करेगा तो ये हमारी इसमें ये प्रोडक्ट शो होंगी। आप जितनी भी ऐड करोगे वो सारी की सारी इधर शो हो जाएंगी। अच्छा, इधर काफी ज्यादा आप लोग ये सोचेंगे कि यार मैं चाह रहा हूँ किचन एसेसरीज के अंदर ना मैं तीन चार चीजें और ऐड कर दूं अपनी सब कैटेगरी के तौर पर, अपनी सब Collections के तौर पर। वो कैसे करनी है मैं आपको सिखाता हूँ। अच्छा, सब Collections ऐड करने के लिए ना आप लोगों ने सबसे पहले उस सब कलेक्शन को क्रिएट कर लेना है। जैसे कि मैं दोबारा आता हूँ, इधर कलेक्शन के ऊपर क्लिक करता हूँ और इधर क्रिएट कलेक्शन पे क्लिक करूंगा। इधर मैं कोई भी एक कलेक्शन बना लूंगा, जैसे कि मैं चाह रहा हूँ इधर नाइफ की एक कलेक्शन बन जाए। इसको मैं इधर से सेव करूंगा और इसको मैं अभी ये सेव कर लेते हैं और ये सेव हो गई है। इसको अब बैक करूंगा, हमारी सब कलेक्शन बन गई है नाइफ के नाम से। इसको अब शो कैसे करवाना है हमारे Shopify के ऊपर, इधर ऊपर मेन मेन्यू पे, वो मैं आपको बताता हूँ। अब इधर आऊंगा मैं दोबारा वापस ऑनलाइन स्टोर पे आप क्लिक करोगे, नेविगेशन पे आप लोगों ने दोबारा से आ जाना है।
और नेविगेशन में जब आओगे तो इधर आपको दो मिलेंगे ऑप्शन, फुटर का और मेन मेन्यू का। हम जाएंगे मेन मेन्यू में, इधर आप लोग ऐड मेन्यू पे दोबारा क्लिक करोगे और इधर आप लोग सर्च और पेस्ट लिंक पे दोबारा क्लिक करके कलेक्शन पे जाओगे और अपनी नाइफ को सेलेक्ट कर लोगे। आपने जो भी रखनी है आपकी मर्जी है। इसको मैं ऐड करूंगा, ये ऐड होगी। अब आपने इसको करना है इस तरीके से पकड़ना है और इसके नीचे किचन एसेसरीज के नीचे जाके रख देना है। अब ये चेक करो, ये उसकी सब कलेक्शन क्रिएट हो गई है, किचन एसेसरी की सब कलेक्शन क्रिएट हो गई है। अगर कोई बंदा ड्रॉप डाउन करेगा तो उसके अंदर उसको ये शो होगी। अब लेट से मैं नाइफ के अलावा अगर कोई और ऐड करना चाह रहा हूँ, इधर मैं दोबारा से ऐड मेन्यू पे क्लिक करूंगा। उसके बाद आप लोगों ने इधर से अपनी कलेक्शन को सेट करना है वो कर लो, अदरवाइज अभी मैं होम पेज पे इसको रखूंगा, मैं ऐड कर दूंगा। इस तरीके से आप लोग मल्टीपल ऐड कर सकते हो। इसको मैं सेव करके आपको दिखाता हूँ प्रीव्यू के ये किस तरीके से शो होगा, ताकि आपका माइंड थोड़ा सा क्लियर हो जाए। अब इसको मैं दोबारा से पेज को रिफ्रेश करता हूँ और ये चेक करो, ये किचन एसेसरीज है ना, इसके साथ ये चेक करो एक ड्रॉप डाउन बन गया है। आप लोग जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे उसके नीचे अंदर दो ये खुल जाएंगी सब उसकी Collections, एक नाइफ की बन गई है, एक वेजिटेबल कटर की बन गई है। अब नाइफ पे अगर कोई बंदा क्लिक करेगा तो उसके अंदर सारी की सारी नाइफ्स उसको शो होंगे। इसके अलावा अगर वो जाएगा वेजिटेबल कटर पे तो वेजिटेबल कटर शो होंगे। तो आप लोगों ने, मैंने आपको बता दिया कि कैसे ऐड करना है। जस्ट जैसे हम लोगों ने ये किचन एसेसरीज पे किया था ना, वैसे के वैसे आप लोगों ने इनको ऐड कर लेना है। होप करता हूँ कि आपको ये Collections का सारा का सारा चीज़ें समझ लगी होंगी कि क्रिएट कैसे करनी है और उससे हटकर आप लोगों ने उसको कनेक्ट कैसे करना है, मतलब कि उसकी नेविगेशंस कैसे बनानी है। उसके बाद दोबारा आते हैं, हमारी Collections क्रिएट हो गई हैं। उसके बाद आते हैं अपने थर्ड काम की तरफ, जिसमें हम लोग अब सीखेंगे कि हमने अपने पेजेस क्रिएट कैसे करने हैं, पॉलिसी पेजेस। पॉलिसी पेजेस क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोगों ने इधर सेटिंग ये नीचे शो हो रहा है, सेटिंग पे क्लिक करना है। आप लोगों ने इधर पॉलिसीज पे जब क्लिक करोगे ना तो आपके सामने ये विंडो ओपन हो जाएगी पॉलिसीज वाली। इसमें सारे के सारे पॉलिसी पेजेस आपको देखने को मिल जाएंगे। अब पॉलिसी पेजेस क्यों जरूरी है मैं आपको बता देता हूँ। आप लोग आगे चलकर जब मार्केटिंग करोगे ना, चाहे फेसबुक पे, टिकटॉक पे, स्नैपचैट पे या यूट्यूब पे या जिधर भी आप जाके मार्केटिंग करते हो, तो आपको इन पेजेस की जरूरत पड़ने वाली है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसको मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ। इधर सबसे पहले आपको पेज मिलेगा refund policy का। तो आप लोगों को इधर लिखने की जरूरत नहीं है, Shopify के बाय डिफॉल्ट आपको टेम्पलेट्स देखने को मिल जाते हैं। सिंगल क्लिक पे वो जनरेट कर देगा। आपने इधर ये चेक करो, नीचे बटन मिला है ना रिप्लेस विद टेम्पलेट का, इस पे क्लिक करो और इसको मैं रिप्लेस refund policy पे क्लिक करूंगा और ये चेक करो इसने मुझे क्रिएट करके दे दी है। अब इसमें आपने कुछ चेंजिंग्स कर लेनी है, इसको एज इट इज ही नहीं रहने देना। जैसे कि अगर मैं बात करूं, आप इसको एक रीड करो एक बार, we have 30 days return policy. अगर आप 30 डे की रिटर्न पॉलिसी रख रहे हो तो ठीक है, अदरवाइज कम करनी है ज़्यादा करनी है इधर से चेंज कर सकते हो। इधर मेरा ईमेल आईडी शो हो रहा है, आप लोग ईमेल दिखाना चाह रहे हो ठीक है, अदरवाइज अपना नंबर दिखाना चाह रहे हो या कोई और कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन दिखाना चाह रहे हो तो वो इधर आप शो करवा सकते हो। उसके बाद जिधर जिधर आपको ये चीज़ शो होना इंसर्ट रिटर्न एड्रेस और इंसर्ट refund policy, तो आप लोगों ने उधर लिंक लाजमी ऐड कर देनी है इस इस जगह पे। अगर आपके पास लिंक नहीं पड़े हुए हैं तो सिंपल से इनको आप लोग इस तरीके से रिमूव करते जाओ ताकि आप लोगों को ये मसला ना करे नेक्स्ट आगे चलकर। इस तरीके से आप लोगों ने उनको रिमूव कर देना अगर लिंक ऐड नहीं कर सकते तो। बाकी लिंक ऐड करने का तरीका सिंपल है, जिस भी चीज़ में लिंक ऐड करना है, जैसे कि मैं इधर इस चीज़ पे लिंक ऐड करना चाह रहा हूँ, ऊपर आप लोगों को ये लिंक का ऑप्शन मिलेगा इंसर्ट लिंक का, इसके ऊपर क्लिक करोगे, इधर आप लोग अपना लिंक डालोगे, उसके बाद इंसर्ट पे क्लिक करोगे और लिंक आपका ऐड हो जाएगा। अच्छा, नीचे स्क्रॉल करता हूँ, इसमें कोई भी चीज़ और चेंज करने वाली नहीं है। उसके बाद हम दूसरे पेज पे आते हैं अपने privacy policy के। इसका भी आप लोग इधर क्लिक करोगे और ये जनरेट करके दे देगा आपको ऑटोमेटिकली। आप लोगों ने क्या करना है, इसमें जिधर जिधर आपको ये हाईलाइटेड येलो कलर के पैराग्राफ्स मिलेंगे ना, आप लोगों ने इनको रिमूव करते जाना है, क्योंकि इनका काम कोई भी नहीं है। जिधर भी आपको ये येलो कलर के पैराग्राफ्स मिले, आप लोगों ने सिंपल से उनको हटा देना है। उसके बाद ये लास्ट अपडेट दिखा रहा है, इधर आपको कह रहा है कि आप अपनी डेट डालो जिस दिन आपने इसको क्रिएट किया है, तो आप लोग अगर डालना चाह रहे हो डेट आप लोग ऐड कर सकते हो, अदरवाइज आप लोग इसको रिमूव भी कर सकते हो। अच्छा, उसके बाद आता है ये वाली चीजें, साइट है, वही है, आवर अस है, ये इन्वर्टेड कॉमास में चीजें ऐड की हुई हैं, आप लोग इनको हटा दो, इनका कोई काम नहीं है। सिंपल से आप लोगों ने इसको बैक स्पेस करना है इस तरीके से और आप लोगों ने इस पूरी चीज को हटा देना है। इसके अलावा नीचे ये सर्विसेज है, उसके अलावा यू है, योर है, ऐसे जिधर भी आपको ये चीजें नजर आ रही है ना, जैसे ये साइट है, तो आप लोग इनको रिमूव कर देना, सही है। उसके बाद नीचे मैं स्क्रॉल करता हूँ, जिधर भी हमें जरूरत पड़ेगी चीज को हटाने की मैं आपको बताता जाऊंगा, तो आप लोगों ने उनको हटा देना है। जैसे ये पैराग्राफ दोबारा से आ गया हाईलाइटेड येलो कलर का, इसको भी आप लोगों ने पूरे पैराग्राफ को हटा देना है। उसके बाद ये चीजें भी आप लोगों ने हटा देनी है, इनका भी कोई काम नहीं है। उसके बाद नीचे आना है, ये चेक करो, ये भी पैराग्राफ हाईलाइटेड है, इसको भी हटा दो। और उसके अलावा सेम एज इट इज इनको भी हम लोगों ने रिमूव कर देना है। अभी आप लोग इन सभी को सेटिंग्स को कर लेना जब आप लोग इनको सेटअप करोगे। उसके बाद मैं नीचे आता हूँ कॉन्टैक्ट में, इधर आपका कॉन्टैक्ट डिटेल सारी शो होंगी, इनको आप लोगों ने एडिट कर लेना अपने हिसाब से और इस पैराग्राफ को हटा देना है। दूसरा पेज भी हमारा हो गया। तीसरे पेज पे आते हैं हमारा terms of services का, इसके ऊपर भी मैं क्लिक करूंगा, इसको जनरेट कर लूंगा। और इधर भी आप लोगों ने ये चेक करो, वी अस आवर जिधर जिधर लिखा है इनको हटा देना है। उसके बाद इधर आप लोग देखो नीचे सर्विसेज है, इसको भी हटा दो, terms of services and terms लिखा हुआ है। जैसे ये मतलब कि जिनका काम नहीं ना है कोई भी, आप लोग उनको सिंपल से इस तरीके से रिमूव करते जाओ। उसके बाद मैं नीचे आ जाऊंगा, इधर ये कुछ सेक्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे, 1 है, 2 है, 3 है, जिधर कोई आपको चीज मिसिंग लगे आप लोगों ने उधर पुट कर देनी है या उसको हटा देना है। जैसे ये चेक करो refund policy लिंक वो डालने को कह रहा है, अगर आप ऐड करना चाह रहे हो ठीक है, अदरवाइज आप लोग इसको इस तरीके से हटा सकते हो। उसके बाद मैं नीचे स्क्रॉल करूंगा, इधर कोई और सेक्शन मिलेगा, जैसे ये सेक्शन एक मिला, इधर भी ये ऐड करने को बोल रहा है, तो मैं इस पूरी लाइन को ही इधर से रिमूव करके हटा दूंगा। उसके बाद नीचे चलते हैं, ये सारे के सारे सेक्शन देखने को मिल जाएंगे, इनमें कोई चेंजिंग्स नहीं करनी। आप लोगों को लास्ट पे एक सेक्शन मिलेगा कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन का, इधर आप लोगों ने अपनी एड्रेस, फोन नंबर, ईमेल, नाम सारा कुछ इधर ऐड करके अपनी इंफॉर्मेशन पुट कर देनी है। अच्छा, उसके बाद नीचे आएगा आपको शिपिंग पॉलिसी का। अब शिपिंग पॉलिसी में ना Shopify पे इधर आपको वो बाय डिफॉल्ट बटन नहीं मिलता जिस पे आप क्लिक करके जनरेट कर लो। उसकी रीजन ये है कि हर स्टोर की अपनी शिपिंग पॉलिसी हो सकती है। लेट से कि आप शिपिंग पॉलिसी जो है आप जो डिलीवरी कर रहे हो वो 2 या 3 दिन में कर रहे हो, और कोई दूसरा ब्रांड है वो जो शिपिंग कर रहा है वो 2 दिन में कर रहा है, और एक कोई और ब्रांड है वो 5 से 10 दिन में डिलीवरी कर रहा है। तो हर एक स्टोर की डिफरेंट शिपिंग पॉलिसी हो सकती है। तो इसके लिए आप सिंपल से चैट जीपीटी पे जाके जनरेट करवा लो उससे एक पेज, तो आप लोग वो इधर ऐड कर लो और अपने हिसाब से चेंजिंग्स कर लेना कि मैं हम कितनी देर में शिपिंग दे रहे हैं, हमारा रिटर्न पॉलिसी क्या है, रिटर्न एड्रेस क्या है, वो सारी चीज़ें आप लोग इसमें ऐड कर लेना। उसके बाद आता है कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, इधर भी आप लोग रिप्लेस विद इस पे क्लिक करोगे टेम्पलेट के ऊपर तो ये आपको कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन सारी की सारी दे देगा, आप उसको भी एडिट कर लेना। उसके बाद सिंपल से सेव पे आपने क्लिक कर लेना है और आपके जो पॉलिसी पेजेस जो हैं वो सारे के सारे बन चुके हैं।
अब बनाने के बाद काम खत्म नहीं होता, उसके बाद आप लोगों ने इनको अटैच भी करना होता है। अटैच करने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। इधर से मैं करता हूँ कैंसिल, और कैंसिल करने के बाद आप लोगों ने इधर आना है ऑनलाइन स्टोर के ऊपर और इधर आना है नेविगेशन के ऊपर। और हम लोग पॉलिसी पेजेस ज़्यादातर डालते भी फुटर सेक्शन में है अपने। मैं आपको बताता हूँ कैसे आपने डालने हैं। इधर नेविगेशन में आओ, इधर आप लोग इधर से मैं बैक करता हूँ, इधर आपको फुटर मेन्यू देखने को मिलेगा, आपने इधर क्लिक कर देना है सिंपल से। फुटर मेन्यू पे क्लिक करोगे, इधर ये चेक करो मैंने ऑलरेडी ऐड करके रखे हुए हैं, इनको मैं सिंपल से डिलीट करता हूँ। मैं आपको दोबारा से बताता हूँ आपने ऐड करने कैसे हैं। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। आपको इस तरीके से शो होगा फुटर मेन्यू, कोई भी चीज़ इधर नहीं होगी ऑलरेडी। आपने ऐड मेन्यू पे क्लिक करना है, उसके बाद सर्च और पेस्ट लिंक पे क्लिक करोगे, नीचे आपको मिलेगा ऑप्शन पॉलिसीज का। आपने पॉलिसीज पे क्लिक करके अपनी जितनी भी पॉलिसी पेजेस आपने बनाए होंगे ना, वो सारे के सारे इधर शो हो जाएंगे। जैसे terms of services है, refund policy है, privacy policy हमने बनाया है, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन बनाया है, ये सारे इधर शो हो गए हैं। लेट से कि मैं terms of services add करना चाह रहा हूँ, मैं क्लिक करूंगा, उसको ऐड पे क्लिक करूंगा और वो ऐड इधर हो गया। दोबारा इधर जाऊंगा, इधर दोबारा क्लिक करूंगा, पॉलिसीज में जाकर और इधर से refund policy को इसको भी ऐड कर लेंगे। उसके बाद दोबारा ऐड मेन्यू पे आके इधर से पॉलिसीज में जाकर और इसको मैं privacy policy को भी ऐड कर लूंगा। इस तरीके से आप लोगों ने सिंपल से ऐड करते जाना है। उसको बाद आप सेव पे क्लिक करोगे तो ये इधर सारे के सारे सेव हो जाएंगे। अब इधर मैं आपको अपने Shopify store पे भी आगे दिखाता हूँ। आप इधर एक बार इसको रिफ्रेश जब करोगे ना तो आपको लास्ट पे इधर मैं होम पेज पे ले जाता हूँ आपको। ये तो हमने प्रोडक्ट पेज खोला हुआ है, नीचे जब आओगे ना इधर ये चेक करो हमारे क्विक लिंक शो होने स्टार्ट हो गए हैं, terms of services, refund और privacy policy. अब इधर आपके शो नहीं होंगे, आप लोगों को एक सेक्शन जो है वो ऐड करना पड़ेगा तब ही ये शो होंगे। उसके लिए आप लोगों ने स्टोर पे आके आपने थीम में आके आपने कस्टमाइजेशन पे क्लिक करना है सिंपल से। ये कस्टमाइजेशन में मैं जाता हूँ, उसके बाद आप लोगों ने एंड पे आ जाना है जिधर फुटर मेन्यू होता है ना हमारा, ये चेक करो फुटर लिखा हुआ है, फुटर के ऊपर क्लिक करोगे और ये हमारा फुटर खुल गया है। इसको मैं एक बार बैक करता हूँ। आप लोगों ने इधर ऐड ब्लॉक का ये ऑप्शन मिल रहा है, इसके ऊपर क्लिक करो। आप लोग मेन्यू पे क्लिक करोगे तो आपका मेन्यू ये ऐड हो जाएगा। ये चेक करो लेफ्ट साइड पे क्विक लिंक हमारा ऐड हो गया। तो इस तरीके से आप लोग जब इधर क्लिक करोगे, आप इधर फुटर मेन्यू का ये जो आपको ऑप्शन मिल रहा है इसके ऊपर क्लिक करके आप लोगों को ये दोबारा नेविगेशन में ही लेके जाएगा, जिधर से मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया कि आप लोगों ने ऐड कैसे करनी है पेजेस वगैरह। तो अभी आपको ये रीलोड हो रहा है और ये चेक करो हम उधर ही दोबारा वापस आ गए हैं। ये आप लोग इधर से ऐड मेन्यू पे क्लिक करके ऐड कर सकते हो, उसके बाद सेव कर देना और ये आपके Shopify store पे इधर लास्ट पे फुटर में शो होने स्टार्ट हो जाएंगे। होप करता हूँ कि आप लोगों को ये अच्छे से समझ लगी होगी पॉलिसी पेजेस बनाने कैसे हैं, उनको अटैच कैसे करना है, Shopify store पे दिखाना कैसा है उनको, ये सारी चीज़ें मैंने आपको प्रैक्टिकली करके सिखा दी हैं। आज के लिए फिर इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।